हाय राज, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि different subject and verb, different subject and verb. यहाँ बात करेंगे सब्जेक्ट और क्रिया में क्या अंतर है। तो ये पहले देख लेते हैं कि अगर बात करेंगे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट की यहाँ बात करेंगे, सब्जेक्ट या कर्ता, फिर बात करेंगे वर्ब, क्रिया। पहले तो ये समझ लेते हैं कि सब्जेक्ट ऑलवेज भी क्या होता है, सिंगुलर, और वर्ब ऑलवेज भी प्लूरल। सब्जेक्ट हमेशा सिंगुलर होता है क्योंकि ये अकेला ही जन्म लिया है और अकेला ही रहना चाहता है, जिस कारण से हम लोग क्या कह सकते हैं कि ये हमेशा क्या होता है, सिंगुलर होता है। तो अगर कोई भी व्यक्ति पूछ दे कि सब्जेक्ट ऑलवेज भी क्या होता है तो आप लोग बोलेंगे सिंगुलर, वर्ब ऑलवेज भी क्या होता है तो आप लोग जब आप लोग का जवाब आएगा कि वो प्लूरल होता है। ओके, लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि सब्जेक्ट को सिंगुलर से प्लूरल बना सकते हैं जब उसमें एस या ई एस या नाउन एंड नाउन हो। यदि हम बात करेंगे, हम एक आप लोग को जैसे यहाँ बात करेंगे, हम इस सब्जेक्ट से जो सिंगुलर है इसे हम प्लूरल कैसे बनाएंगे, तो इसमें यस लगा करके या इसमें ई एस लगा देंगे, या तो noun and noun and noun. यदि बात करेंगे एग्जाम्पल, जैसे कि बॉय है, बी ओ वाई, इसमें हम क्या करेंगे, यस लगा देते हैं तो क्या बन जाता है, बॉयज। क्या बन जाता है, बॉयज। जैसे फिर बात करेंगे, इसका एग्जाम्पल लेते हैं, तो Ram and Shyam, Ram and Shyam जैसे हमने यहाँ पर लिखे तो यहाँ पर मालूम चल गया कि जो सब्जेक्ट है, करता है, वो कितने हो गए, दो, एक से अधिक हो गए। तो देखिए हम लोग जैसे हिंदी में वचन आप लोग को पढ़ाया जाता है, नंबर वचन पढ़ाया जाता है कि एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, लेकिन इंग्लिश में एक वचन, बहुवचन, एक वचन, बहुवचन, सिंगुलर प्लूरल, सिंगुलर प्लूरल। अब यहाँ पर बात करेंगे जैसे मैंगो है, इसे हम क्या करते हैं, ई एस लगा करके मैंगोज कर देते हैं, तो ये हमारा क्या बन जाता है, बहुत से आम, सारा बहुत से आम क्या बन जाता है, ये प्लूरल में चला गया। मैंगो आम ये सिंगुलर में था, लेकिन जैसे ई एस इसमें ऐड किए तो क्या बन जाता है, तो प्लूरल। अब यदि बात करेंगे, ये ऑलवेज भी क्या होता है, प्लूरल होता है, प्लूरल होता है, बहुवचन में होता है। तो जब हम इसमें एस या ई एस लगा देते हैं तो ये क्या बन जाता है, सिंगुलर। क्या बन जाता है, सिंगुलर।
सिंगुलर। जैसे आप लोग प्रेजेंट इंडिफिनिट का टेंस बनाते हैं तो उसमें देखते हैं कि श्याम पढ़ता है, श्याम पढ़ता है तो श्याम रीड्स करते हैं, क्योंकि चलिए हम आगे बात करते हैं क्यों करते हैं। यदि हम बात करेंगे एस या एस लगा देने से ये वर्ब क्या बन जाता है, सिंगुलर। जैसे कि एक यहाँ पर ट्रिक है, सब्जेक्ट वर्ब। हम क्या करते हैं कि यदि हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो वर्ब भी क्या होगा, सिंगुलर। यदि हमारा सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी क्या होगा, प्लूरल। ये ट्रिक आप लोग अपनाएंगे कि S S P P, S S P P, यदि हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी क्या होगा, सिंगुलर। यदि हमारा सब्जेक्ट प्लूरल फॉर्म में है तो वर्ब भी ऑलवेज भी क्या होगा, प्लूरल। ओके, तो यहाँ पर हमने समझ गया कि डिफरेंट सब्जेक्ट एंड वर्ब, यहाँ सब्जेक्ट और वर्ब में क्या अंतर है ये हम लोग समझ गए कि सब्जेक्ट ऑलवेज भी क्या होता है, सिंगुलर, और वर्ब भी ऑलवेज भी क्या होता है, प्लूरल। सब्जेक्ट को सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए उसमें क्या करते हैं कि एस या ई एस को ऐड करते हैं, और वर्ब को क्या करते हैं कि सिंगुलर, प्लूरल से सिंगुलर को बनाने के लिए हम लोग उसमें एस या ई एस लगाते हैं। जैसे कि हम बात करेंगे, इतना आप लोग समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ा जाए। यदि हम बात करते हैं राम गो टू स्कूल, यहाँ पर बात करेंगे राम स्कूल जाता है, राम स्कूल जाता है, तो यहाँ पर क्या आप लोग कितने लोग बता सकते हैं कि ये करेक्ट है कि इनकरेक्ट है? तो आप लोग का जवाब ये आएगा कि सर राम तो सब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट तो एस फॉर्म में है, सिंगुलर में है, तो जब सिंगुलर फॉर्म में है तो वर्ब भी क्या, ये तो प्लूरल फॉर्म में है, तो इसे हम एस एस का, जब ये एस हो गया सिंगुलर तो ये भी वर्ब भी हमारा क्या होना चाहिए, सिंगुलर। तो हम इसमें क्या करेंगे, सिंगुलर बनाने के लिए आप लोग को बताया गया है कि वर्ब हमेशा प्लूरल फॉर्म में होता है, इसे सिंगुलर बनाने के लिए एस या ई एस को ऐड करते हैं। तो देखेंगे यहाँ पर जब इसमें हम लोग ई एस को ऐड कर देंगे तो हमारा ये क्या हो जाएगा, सिंगुलर फॉर्म में हो गया। देखिए एस एस का नियम फॉलो हो गया, तो जिस कारण से ये क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ओके, आप लोग समझ गए होंगे इतना। चलिए आगे बढ़ा जाए। यदि एक और एग्जाम्पल की यदि चर्चा करेंगे, जैसे कि हम बात करेंगे boys, boys reads the book, Boys reads the book. अब यहाँ पर हम बात करेंगे, अब यदि हम बात करेंगे कि लड़के किताब पढ़ते हैं, यहाँ पर देखा जाए तो ये लड़के जो है पी फॉर्म में है, प्लूरल है। और यहाँ पर देखा जाए वर्ब एस फॉर्म में है क्योंकि इसमें से पहले से क्या ऐड हुआ है, एस। तो यदि हम बात करेंगे तो ये जब पी फॉर्म में है तो ये भी क्या होना चाहिए, पी। तो यदि हम इसमें से एस को हटा दें तो ये हमारा क्या बन गया, पी। तो तब ये जाकर क्या हो जाएगा, सही। आप लोग समझ में आ गया होगा। तो यहाँ एस एस पी पी का रूल आप लोग याद रखेंगे। और आगे बढ़ा जाए, यदि बात करते हैं ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट या कंप्लीमेंट। ऑब्जेक्ट या कंप्लीमेंट क्या होता है, यहाँ यदि बात करेंगे, स्ट्रक्चर कुछ लिखा जा रहा है आप लोग के सामने, subject verb plus O W. यदि देखा जाए, जैसे कि हम बात करेंगे कब हम पकड़ेंगे कि ये सेंटेंस कंप्लीमेंट का है, कब ये ऑब्जेक्ट का है। तो यदि इसको पकड़ने के लिए हम एक क्या करेंगे, एक नियम को फॉलो करेंगे। जैसे कि हम बात करते हैं कि सब्जेक्ट के द्वारा, सब्जेक्ट के द्वारा वर्ब की सहायता से, सब्जेक्ट के द्वारा वर्ब की सहायता से ये क्या करेगा कि ऑब्जेक्ट पर इफेक्ट डालता हो। क्या डालता हो, इफेक्ट, या कह सकते हैं प्रभाव डालता हो। यदि बात करेंगे सब्जेक्ट वर्ब की सहायता से वो ऑब्जेक्ट पर क्या डालता हो, ओ डब्ल्यू पर क्या करता हो, प्रभाव डालता हो, अपना इफेक्ट प्रभाव दिखलाता हो, तो उसे हम कहेंगे कि हमारा क्या है, ये ऑब्जेक्ट होगा, ऑब्जेक्ट। जैसे कि हम बात करेंगे Ram eats an apple, Ram eats an apple, Ram एक सेब खाता है, राम एक सेब खाता है। यहाँ पर बात करेंगे, यहाँ पर आप लोग बतलाएँगे कि ये सब्जेक्ट होगा कि कंप्लीमेंट होगा, तो आप लोग का जवाब आएगा कि सर ये कंप्लीमेंट हो सकता है ऑब्जेक्ट, क्योंकि आप लोग को मालूम नहीं रहता है कि ये कैसे पकड़ते हैं। यहाँ पर यदि देखा जाए कि Ram eats an apple, Ram एक सेब खाता है, तो राम एक सेब खाता है, राम एक सेब तुरंत ही खाता है, तो देखिए अपना प्रभाव दिखला दिया, क्योंकि ये मान लेते हैं कि ये क्या है, एप्पल है, ये क्या है? तो आप लोग का जवाब आएगा सर ये एप्पल है। तो जैसे मान लेते हैं कि ये, ये लड़का है, मान लीजिए जैसे इसे खाता है तो तुरंत ही अपना इफेक्ट दिखला दिया। ये देखिए इसका प्रभाव डाल दिया कि सेब किस रूप में था अब किस रूप में हो गया, पहले सेब किस रूप में था अब किस रूप में हो गया। तो आप लोग कहेंगे इसका आकार चेंज तो हो गया, इसका साइज जो था पहले जैसा नहीं, अब इसका साइज में चेंजिंग हो गया, जिस कारण से ये प्रभाव एक समय ऐसा आएगा कि इसे ये मार देगा तो ऐसे हो जाएगा, फिर इसको ये खा जाएगा तो ऐसे हो जाएगा, इसको एक बार खा जाएगा तो इसको ऐसे कर देंगे। तो आप देखिए पूरा एक समय आएगा कि पूरा ये सेब को क्या कर देगा, समाप्त, अपना प्रभाव के द्वारा अपना प्रभाव इस सेब पर दिखला दिया। यदि हम बात करेंगे तो ये इस समय क्या हो गया, ये ऑब्जेक्ट हो गया। फिर यदि बात करेंगे स्ट्रक्चर नंबर नेक्स्ट, यहाँ पर बात करेंगे subject verb plus O W. यदि हम बात करेंगे कि सब्जेक्ट वर्ब की सहायता से अपना कोई प्रभाव नहीं दिखलाता है बल्कि सरपास हो जाता है। क्या हो जाता है? सरपास। सरपास हो जाता है, कोई प्रभाव ना डालता हो उसे बोलेंगे कंप्लीमेंट। क्या बोलेंगे? कंप्लीमेंट। कंप्लीमेंट क्यों कंप्लीमेंट बोलेंगे, चलिए हम लोग देखते हैं। यदि हम बात करेंगे राम, एग्जाम्पल लेते हैं कि Ram goes to, Ram goes to Delhi. यदि हम बात करेंगे राम दिल्ली जाता है, राम दिल्ली जाता है, तो क्या राम के जाने से क्या वहाँ भूकंप आ गया? कि दिल्ली पहले शहर थी अब वो गांव बन गई, विलेज बन गई। क्या वहाँ जाने से बारिश हो गया? क्या वहाँ जाने से राम को भूकंप आ गया? कुछ परिवर्तन नहीं हुआ, क्योंकि वहाँ देखा जाए तो कुछ प्रभाव इफेक्ट राम को जाने से वहाँ कुछ इफेक्ट नहीं पड़ता है, जिस कारण से क्या करते हैं हम लोग बतलाते हैं कि ये कंप्लीमेंट है, ये सेंटेंस जो हमारा है वो कंप्लीमेंट है। यदि बात करेंगे the birds, the birds fly in the sky, यदि बात करेंगे यहाँ पर चिड़िया आकाश में उड़ती हैं, चिड़िया आकाश में उड़ती हैं, ये बतलाएंगे कि सब्जेक्ट है कि ऑब्जेक्ट। तो आप लोग का जवाब आएगा कि सर हमें मालूम नहीं है। तो यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ बात करेंगे चिड़िया आकाश में उड़ती है, क्या चिड़िया का आकाश में उड़ने से क्या आकाश का रंग काला था तो नीला था तो अब क्या बन गया, भूरा? क्या वो सफ़ेद हो गया? क्या वो लाल हो गया? कुछ प्रभाव नहीं पड़ा। उड़ते न रहो तुम, साल भर तीन सौ पैंसठ दिन उड़ते रहिए, क्या उस पर प्रभाव कुछ होगा आकाश का? तो कुछ नहीं। जब आकाश कुछ नहीं, परिवर्तन इस पर कुछ इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो हम लोग कहेंगे कि ये क्या है, कंप्लीमेंट है। ये भी क्या है, कंप्लीमेंट है, कंप्लीमेंट है।
होप आप लोग इतना समझ गए होंगे। ठीक है, आज भर इतना ही, कल जुड़ेंगे सेम समय।